बात करनी मुझे मुश्किल कभी ऐसे तो न थे। बात करनी।
बोलना ज़रूरी है और मुझे भी लगता है कि बोलना बहुत ज़रूरी है, लेकिन मुझे लगता है कि क्या बोलने की संभावनाएं बची हुई हैं। बोलना भी एक प्रिविलेज्ड है आज के समाज में। कौन बोल सकता है और कौन नहीं बोल सकता है, ये बहुत सब्जेक्टिव है। मैं आज बात करने जा रहा हूँ मुनव्वर फारूकी के ऊपर। मुनव्वर फारूकी, पता नहीं आपसे, आप में से कितने लोग जानते हैं उसके बारे में। मुनव्वर फारूकी एक स्टैंड अप कॉमेडियन है। स्टैंड अप कॉमेडियन मतलब जिसका काम है आपको एंटरटेन करना। माइक पे खड़े होते हैं और आपको हंसाते हैं, कभी आपको ऑफेंड करते हैं, कभी आपको अपीज करते हैं, कभी आपको ग्लैमराइज करते हैं, कभी आपको डिमीन करते हैं, लेकिन मकसद क्या होता है? आपको हंसाना। मुनव्वर फारूकी भी यही करते थे। मैंने उनकी बहुत सारी वीडियो देखी हैं यूट्यूब पे। अच्छा हंसाते हैं वो, अच्छा एंटरटेन करते हैं, अच्छा एंगेज करते हैं। लेकिन अभी फर्स्ट जनवरी को जब हम सब नया साल मना रहे थे, इंदौर में, इंदौर भारत का ही शहर है, मध्य प्रदेश में है और जिसको मिनी मुंबई भी बोलते हैं, वहाँ पे मुनव्वर फारूकी का एक स्टैंड अप कॉमेडियन शो था। राहत इंदौरी इंदौर से ही थे और उनको बहुत नाज था अपने इंदौर होने पे और उन्होंने अपने सरनेम इंदौरी लगाया था। अभी हाल में ही वो गुजर गए, लेकिन इंदौर कहाँ है? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी की, और नागपुर भी वही है। तो इंदौर के एक बीजेपी के नेता हैं, मतलब आप इतना जानिए बीजेपी नेता हैं, नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नाम उनका कुछ भी हो सकता है। उनके बेटे ने पुलिस में कंप्लेन कर दिया कि मुनव्वर फारूकी यहाँ पे कुछ हिंदू धर्म के खिलाफ बोलने वाले हैं, यानी हिंदू धर्म के भगवानों के खिलाफ कुछ बोलने वाले हैं। एफआईआर कर दिया, पुलिस आ गई। और मुझे जहाँ तक पता है, मुनव्वर फारूकी जैसे स्टेज पे आए, अपना उन्होंने परिचय दिया, स्टैंड अप कॉमेडी करने से पहले, जैसे उसके पहले जब अपना कोई जोक क्रैक कर पाते, उसके पहले ही कथित, कोट एंड अनकोट में बोल रहा हूँ, कथित हिंदूवादियों ने हल्ला करना शुरू कर दिया कि हमारे भगवान की अवहेलना कर रहे हैं। अब पुलिस पहले से मौजूद थी वहाँ पे, पुलिस ने उसको अरेस्ट कर लिया। और बात एक जनवरी की है और मैं आपसे जब बात कर रहा हूँ ये 24 जनवरी है। आज 24 दिन हो गए हैं Munawar Faruqui जेल में है। इस बीच हमने न्यू ईयर मना लिया, मकर संक्रांति मना लिया और शायद 26 जनवरी मनाने वाले हैं, लेकिन मुनव्वर Munawar Faruqui अभी भी जेल में है। कमाल की बात ये देखिए कि पुलिस ने जो कहा है कि Munawar Faruqui के खिलाफ हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन हमें लगता है कि वो जो बोलने वाले थे वो हिंदू धर्म के खिलाफ जा सकता था। यानी कि Munawar Faruqui को उस जुर्म के खिलाफ के लिए अरेस्ट किया गया है जो वो पुलिस को लगता है, मतलब मुझे और आपको नहीं लगता है, पुलिस को लगता है या उस बीजेपी के नेता के बेटे को लगता है जो ऑफेंड कर सकते थे। यानी कि उस जुर्म के लिए मैं गिरफ्तार हो चुका हूं जो मैंने अभी तक नहीं किया है। कि इस देश में, विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र में, लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? जहां बोलने की आज़ादी होती है, डेमोक्रेसी। हम इस देश में रह रहे हैं जिसे विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कहा जाता है, और वहां पे Munawar Faruqui इस बात पर अरेस्ट हो जा हो सकता है जो उसने जुर्म किया नहीं है। हाई कोर्ट के स्पेशल बेंच लगता है इंदौर में, परसों उसके बेल की पिटीशन लगी थी, उसके बेल खारिज कर दिया गया है। और मुझे नहीं पता है कि Munawar Faruqui अभी कितने दिन और जेल में रहने वाला है। सोचिए, इस देश में क्या बोलने की आज़ादी है? बोलना जरूरी है, लेकिन बोलने का हश्र क्या है आप देख रहे हैं ना। और अंत में आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि हम सबको Munawar Faruqui के लिए लड़ना चाहिए, आवाज़ उठानी चाहिए कि Munawar Faruqui को जल्द से जल्द रिहा किया जाए, क्योंकि उसके खिलाफ पुलिस के पास कोई भी एविडेंस नहीं है। और अंत में एक वैधानिक चेतावनी, तो मेरा अपने मुस्लिम दोस्तों से आग्रह है, आप इसे, मेरी बातों को रिपीट न करें। मैं एक हिंदू अपर कास्ट मेल हूँ, मेरे पास प्रिविलेज है कि मैं ये बोल सकता हूँ, लेकिन आप उसे दोहराएं नहीं, ये जोखिम भरा हो सकता है आपके लिए।
ऐसे तो।